Hello friends, this is Rajesh Gautam and you are watching my YouTube channel Moto Sound. तो बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। और जनरली हम इस चैनल पे टू स्ट्रोक और यामाहा से रिलेटेड बात करते हैं, उनके सर्विस प्रॉब्लम्स को लेकर के हम लोग डिस्कस करते हैं। तो आज जो मैंने टॉपिक सेलेक्ट किया है वो है Reedvalve का। Reedvalve पे मेरा ऑलरेडी एक वीडियो आ चुका है कि Reedvalve को कैसे चेक करना, क्या करना, वो आप मेरे लिस्ट में जा कर के चेक कर सकते हैं, वो वीडियो देख सकते हैं कि भाई Reedvalve कैसे काम करता है, उसको कैसे चेक करना चाहिए कि वो ख़राब हो गया, अच्छा है कि वर्क नहीं कर रहा है। तो आज जो Reedvalve को लेकर टॉपिक है वो दूसरा है। वो दूसरा इसलिए है कि ये जो Reedvalve आप देख रहे हैं ये हंड्रेड आर एक्स हंड्रेड का Reedvalve है और ये जो है ये शॉगन, सुजुकी शॉगन का Reedvalve है। देखिए ये जो है ये सुजुकी शॉगन का Reedvalve है। अब आपको मैं बता दूं कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। इन दोनों में मेजरमेंट वाइज कोई डिफरेंस नहीं है। अगर ये Yamaha RX100 और 135 में भी लगाया जाए तो बिल्कुल इजीली फिट होता है और एकदम परफेक्ट फिट होता है। थोड़ा सा डिजाइन में फर्क है, जैसा कि आपने देखा है कि आर एक्स हंड्रेड के बीच में जो है इस तरह के खांचा या गेप नहीं बना होता और शोगन के Reedvalve में इस तरह का खांचा और गेप बना होता है और थोड़ा-थोड़ा बनावट में फर्क है, ब्लेड्स में फर्क है। लेकिन अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो शोगन का Reedvalve कहीं बेटर है आर एक्स हंड्रेड और आर एक्स वन थ्री फाइव के Reedvalve के कंपैरिजन में। इनफैक्ट आप फाइव स्पीड चला रहे हैं, आर एक्स जेड चला रहे हैं, आर एक्स वन थ्री फाइव चला रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट शोगन का Reedvalve डालिए, आपका साउंड क्वालिटी अच्छा आएगा, आपकी गाड़ी का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा आएगा, पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये Reedvalve का ड्यूरेबिलिटी भी बहुत अच्छा है और उसके रिप्लेसमेंट में अगर सब्सटीट्यूट ढूंढा जाए R X hundred, R X one three five का तो ये सबसे बेहतरीन सब्सटीट्यूट है ये Reedvalve। थोड़ा सा अनअवेलेबल है, मिलता नहीं है क्योंकि शोगन का Reedvalve है तो, तो आप मार्केट में इसको ढूंढ के निकालिए, जिसके पास पड़ा है वहां से आप खरीद लीजिए, या तो फिर आप इसको एस टी ए कंपनी का आता है, एस टी ए कंपनी का आप परचेस कर सकते हैं। कॉस्टिंग अराउंड वैसी ही है जैसे हंड्रेड का Reedvalve आता है, उसी के सेम अराउंड कॉस्टिंग का है, ज़्यादा महंगा नहीं है और बहुत अच्छा Reedvalve है। परफॉर्मेंस, साउंड और पिकअप के मामले में इससे अच्छा Reedvalve हो ही नहीं सकता। तो ये आपका रिप्लेस कर देता है ये Reedvalve आपके आर एक्स हंड्रेड और आर एक्स वन थ्री फाइव के Reedvalve को अच्छे परफॉर्मेंस के साथ। वहीं आर एक्स हंड्रेड के Reedvalve की बात करें तो इन दोनों में फ़र्क मैंने जैसा कि आपको बता दिया कि दोनों में फ़र्क क्या है। आर एक्स हंड्रेड का आप आर एक्स हंड्रेड का भी Reedvalve लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन अगर आपको और अच्छा परफॉर्मेंस और अच्छा क्वालिटी साउंड चाहिए तो सुजुकी शोगन का Reedvalve लगाइए, वो बहुत बेहतरीन Reedvalve है। और मैंने और मैंने इस पर शॉर्ट वीडियो भी डाला था कि बहुत जल्दी मैं आपको Reedvalve पे एक सब्सटीट्यूट लाने वाला हूँ, Reedvalve पे एक वीडियो लाने वाला हूँ जो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा।
तो दोस्तों जब भी आप अगली बार अपनी गाड़ी में हंड्रेड में तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि शोगन डालें, मतलब डाल सकते हैं, इज़ ऑल्सो गुड, बट अगर one three five R X one three five R X Z और फाइव स्पीड में डालते हैं तो फिर तो इसकी बल्ले बल्ले मजा ही अलग है। आपकी गाड़ी बिल्कुल इतनी ज़बरदस्त हो जाएगी कि आप खुद फील करेंगे कि यार ये Reedvalve डालने के बाद गाड़ी के परफॉर्मेंस में और फीलिंग में मज़ा आ रहा है। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट टाइम आप जब भी Reedvalve परचेस करने जाए वन थ्री फाइव के लिए, आर एक्स जेड के लिए, आर एक्स फाइव स्पीड के लिए, तो शोगन का Reedvalve खरीदें, शोगन का Reedvalve लगवाएं, वो ज़्यादा बेस्ट Reedvalve है और मेरा टेस्टेड है। और जनरली आपने देखा है कि मैं बिना आर एन डी की बात नहीं करता, जब तक मैं उसको यूज़ ना कर लूँ, उसको प्रैक्टिकली थ्योरेटिकली देख ना लूँ, उसके बाद ही मैं उस पर वीडियो बनाता हूँ और आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ कि हाँ आप ये Reedvalve को डालिए, क्योंकि देखिए आप लोग मुझे देख करके वैसा ही करते हैं। अगर मैं आपको गलत जानकारी दूंगा तो फिर आप मुझे क्यों देखेंगे? तो आपको सही जानकारी देने के लिए तो पहले मुझे टेस्ट करना पड़ेगा कि ये सही है या नहीं है। अगर वो सही है तभी मैं आपको बताता हूँ कि हाँ आप इसको इस तरह से यूज कर सकते हैं। हाँ आर एक्स हंड्रेड में भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया चलता है, थोड़ा सा साउंड क्वालिटी भी अच्छा होता है, लेकिन आर एक्स में नीड नहीं है शोगन के Reedvalve की, मगर आपको मिल रहा है तो आप आर एक्स हंड्रेड में बिंदास लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने इनफैक्ट अपनी गाड़ी में भी लगाया हुआ है, तो आर एक्स हंड्रेड में भी आप लगा सकते हैं। तो होप सो दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल पे बने रहिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों अब इजाज़त चाहेंगे, मिलेंगे फिर से नए वीडियो के साथ नए टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।